हाँ तो का से आवाज आनी बंदो गी थी यह हो गया धर्या मतलब इसकी आवाज आगी थी कि यहां से पबल करते हैं से कंटीन करें करें कहां से पबल करते हैं कहां से मैं कहां से मैं तो जिरो बेस्ट सिटीज का एक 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 कॉंसेप्ट है तो जो यह चैलेंज था ना यह एक यूके बेस्ट यह वाटर एड एंजियो मतलब नॉन प्रॉफिट और्गनाइजेशन है उसने शुरू किया था तो इसके अंदर तीनी सिटीज अब तक अभी तक आई है एक तो जो हाजनबर के साउथ एफरिका एक होचिंग में सिटी है अफ यह तीसरी सिटी नोंने गुहाटी को चूज किया है तो इसके अंदर यह क्या कर रहे है कि जो भी एंट्रप्रिन्योर्स है ना जो की हेल्प कर रहे है तो रिड्यूस और रिसाइकल वेस्ट और जो क्रेट कर रह अवर्ड मिला है एक टाइब का तो इसमें यह ती चीज आज रगना कि दो सिटीज तो बाहर कि और एक इंडिया की गुहाटी चूज हुई है और यह और यह और गनाइजेशन भी यूके बेस्ट है बेस्टेड फिर उसके बाद है यह बबल कर्टें तो बबल कर्टें जो क क्या है कि एक फर्स्ट टाइम ऐसा टेकनलोजी है जो कि स्टॉप करेगा प्लास्टिक को फ्रम एंटरिंग इंटू दा रिवर यमुना तो स्पैसिफिकली यह रिवर यमुना के लिए बनाया गया है तो उससे क्या है कि आगे मतलब ओशन में अंटर ना करे प्लास्टिक औ बड़ी सी बबल की मतलब ऐसा एयर ट्यूब टाइप की तो उसमें से ना शिप्स और फिश को पास कर सकते हैं थू दोस एयर बबल्स बट प्लास्टिक विल स्टॉप तो प्लास्टिक को वह ऐसा कैप्चर कर लेंगे फिर उसको खीच के बाहर निकाल लेंगे तो यह इसमे वाटर है जो की यूज होगा प्रोड़क्शन में किसी भी फूड आइटम या नॉन फूड आइटम में तो एक टाइप का इन विजिबल वाटर है जो की कंज्यूम हो जाएगा इन दे लाइफ साइकल ऑफ दा प्रोड़क्रों सर्विश तो एक्जम्पल क्या है कि जैसे मा और टो यह है इसका थो यह कर रहे है वर्चु वर्टर एं पिना वर्टर है को से स्विश में जाता वी उजए एक उपर रहे है तो दर राइट टो रिपेर मुमेंट एक है तो दर राइट पीर एलेक्रोंिक प्रुडक्स is a reference to the need for the government legislation that is intended to allow consumers the ability to repair and modify their own electronic devices तो कहां से आया था एक concept USA से आया था और इसके अंदर किया कि जो भी हमारे electronic devices है वो consumer को allow किया जाए कि वो से repair कर सके है तो उसके लिए एक हमें government legislation चाहिए तो उसी को बोलता है right to repair right to repair movement तो यह electronic products से रेलेटेड है जीरो लिक्विड डिस्चार्ज मीन्स अभी आ रही है न वैसे हमास तो एक यह जीरो लिक्विड डिस्चार्ज करके है तो किसने अभी यह चल रहा था हमारा water world water week 2021 तो इसके अंदर यह जो हमारा national mission for clean गंगा है इसने होश किया एक session जीरो लिक्विड डिस्चार्ज सेटीज तो क्या मतलब है इसका इसन इंजीनियरिंग अप्रोच तो वाटर ट्रीटमेंट वेर अल्ड़ वाटर इस रिकवर्ड एंड कंटामिनेंट्स अर रिद्यूस्ट तो यह वाली लाइन याद अगना कि जीरो लिक्विड डिस्चार्ज यह एक इंजीनियरिंग अप्रोच जिसमें वाटर को इंड्यूस वेस्ट वाटर एकनोमिकली एंड प्रोड्यूस्ट क्लीन वाटर दैट इस सस्टेनेवल फोर यूज इट एम एंप्लोईज एडवांस वेस्ट वाटर डिसलीनेशन ट्रीटमेंट टेकनोलोजीज तो वेस्ट वाटर के लिए है यह तो इतना यादत ना बस यह नहीं है मतलब वाटर पॉलिशन के लिए वो क्या है करेकन तो यह कुछ रिपोर्ट्स एन इंडाइसीज है तो सिर्फ और्गनाइजेशन का नाम याद रखना और क्या काम है इनका वो याद रखना तो सोलो नाम से है के और्गनाइजेशन स्टेट ऑफ द वर्ल्स लैं तो जो यह और्गनाइजेशन है यह किसने रिलीज किया अभी वाला रिपोर्ट अफ एफ फेओ तो इटली में इसका हैड़कॉर्टर तो क्या है इनका एम की टू टेक स्टॉक अफ इंप्लिकेशन ऑफ अगरिकल्चर एंड रिकमेंड सॉलूशन फोर है उसको ट्रांसफॉर्म करने की बात कर रहे है तो उससे रिलेटिड यह रिपोर्ट है तो वस इतना याद रखना है और ट्रैफियों का है यह फिर एक है इंपक्स ऑफ प्लास्टिक पॉलुशन और फ्रेश वाटर एक्वेटिक टेरेस्ट्रियल एविन माइगरेटरी सिजीज कोव और प्लास्टिक पोलोशन की इंपक्ट को बताता है माइगरेटरी स्पीशिज व्हेर आप में तो किस ने लौशक किया है कंवेशन कीशा है कंवेंशन ऑन मैंगरेटरी स्पाउशन बढूबियर तो यह रखना बॉन कन्वेंशन जो मने पहले बात की थी नौक तो बॉन एक सीटी है जर्मनी में तो यह बस प्लास्टिक वेस्ट के लिए बताते हैं इतना है पिर किसीमेस के बारे में देख लो कि बॉन कन्वेंशन भी बोलते हैं और इनएटेड नेशन के एक विद्धेनेबल उस माइग्रेटरी आनिमल संदेर अबिटेट इन इन्दी इन्ट पार्टी आ है और इसके अंदर यह इन्होंने लिस्ट बनाई यह पेंडिक्स बनाई आर अपेंडिक्स आपेंडिक्स चुन में कि वह वाली स्पेशिश डाल दी जिए जो की थैटेटरन दे करके एक रिपोर्ट रिलीज करिया जो यह भी है प्लास्टिक पॉलिशन के उपर इस ने रिलीज कर एक यह कि अब ने की चलते हैं प्लास्टिक पॉलिशन को कंट्रोल करने के लिए फिर चलते हैं बायो डाइवर्सिटी टॉपिक है नेक्स तो इसके अंदर एक फिफ्टीन्थ कॉन्फरेंस ऑफ पार्टीवी थी सीवीडी में तो सीवीडी अपना लीगली बाइंडिंग है जो यू एन फ्सी सी से निकला था तो इसके अंदर क्या है कि अब यह मतलब यह कहां पर हुई है कन मिंग चाइना के अंदर हुई है और बस फिफ्टीन्थ मिटिंग होता है आ देखना फिर एके में औप्जेक्टिव क्या था इसके कि हम इक ग्लोबल बायोडावस्टी फ्रेमवर्क मतुलाब शुरू करेंगे जो की रिप्लेस करेगा स्ट्रेटेजग क्लेन फो बायोडावस्टी और नन ओफ दे 20 टार्गेट्स फुली अचीव तो जो भी इन्होंने टार्गेट्स रखे थे आई चीव डावस्टी टार्गेट्स वह भी तक अचीव नहीं हुए है कोई भी अचीव नहीं होएं फिरेंक के कंद्मिंग डिकलेरेशन बस पूछ लेंगे ना तो बयुझा लेटी आधर रखेर तो इस टाइब कीचिज़ बूछ दर्गेर को तो यहाद रखना यह 20 टार्गेट इस डिसाइड किये थे हमने अंडर फाइव स्ट्रेटेज में सी बीडी के अंदर किये थे 20 टार्गेश तो इंडिया ने भी मतलब ऐसा यह इंडिया भी चाहता है इंडिया भी 100 नेशन्स में से है जो यह कमिट्मेंट वगर करेगा तो इसके अंदर एक यह है पर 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 वो सुरी है मैंनी कंट्रीज तो प्रोटेक्ट ऑफ देर लैंड एंड और याद रखना यह हैं लैंड और सी कंजर्वेशन के लिए तो बस इतना इसमें मतलब याद रखना चीज यह है कंजर्वेशन ओफ अट लेंड और सी एरियाज ग्लोबली बाइट टुर्टी थर्टी टार्गिट है फिर एक इसके लिए बाइडवस्टी फंड भी बनाएंगे और यह ओपन प्राइवेट सेक्टर को भी इंवाल्व करेंगे फिर एक ग्लोबल जो यह सब इसके अंदर मतलब हेल्प करने वाले हैं अचाहिक कोशन था कि जो हमारा ग्लोबल एंवायर्मेंट फैसिलिटी है वो कौन कौन से उसको सब्सक्राइब प्राइब अचाहिक कोशन था अचाहिक कोशन था अचाहिक कोशन था जो यह जी एफ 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 ग्लोबल एंवायर्मेंट फैसिलिटी कौन कौन से प्रोग्राम्स को फंड़िटी है प्रवायर्मेंट करता है इन दोनों को फंड्स प्रोग्राइब करता है ग्लोबल एंवायर्मेंट फैसिलिटी और फिर एक यून फ्कल्राइब और यह अपना वो था ना पी ओपी वाला स्टॉक्हों कन्वेंशन जो परसिस्टेंट और गैनिक पॉलिटेंट्स पे और एक मीना माटा कन्वेंशन अन्मर करी तो यह पांच है तो इसको फंड प्रोवाइड करते हैं तो यह पांच जो याद रखना इंपॉर्टेंट है दी तो बाइलाजिकल डाइवस्टी कंजरवेशन के लिए इंडिया इसका पार्टि यह तो इसके अंदर ही यह थी वह आयते प्रोटकॉल्स टीनों इंपॉर्टेंट है कार्टेजिना प्रोटकॉल नागोया प्रोटकॉल और एक नागोया क्या बोलता है तो यह मौडिफाइड और्गनिजम से उनका सेफ हैंडलिंग होना चाहिए और सेफ यूज होना चाहिए तो याद है ना कि लिविंग मौडिफाइड और्गनिजम जो भी हम डेवलप होंगे उसके बाद उनका कुछ बेनिफिट तो होना चाहिए तो वो सारे बेनिफिट मतलब आपस में शेयर होने चाहिए तो उससे रिलेटिट है यह तो फेर एंड एक्विटेबल एक्सेस होना चाहिए सबी को तो उससे रिलेटिट है नागोया प्रोटोकॉल तो यह तिनों CBD के अंदर यह आते है और फिर एके नागोया कुलालमपूर तो इसके अंदर थोड़ा सा और हो गया कि हमें सस्टेनेबल यूज करना पड़ेगा कंजर्वेशन करना पड़ेगा और जो भी issues है related to leaming modified organisms उनको address करना पड़ेगा तो यह तिनों याद रखना तो इससे जो related question आया था न वो शायद यह आया था कि उसके अंदर तीन दे रखे थे Kyoto Protocol दे रखा था एक कार्टेजी न दे रखा था नागोया तो उसमें ऐसे statement दे रखी थी कि इसके अंदर क्या-क्या mention है तो याद रखना कि mention हाँ उसमें एक ऐसे दे रखा था शायद NX1 countries करके दे रखा था तो कार्टेजी न और अभी हमने नागोया देखी लिया तो इन दोनों में कई पर NX1 country तो mention है नहीं तो वो Kyoto Protocol में mention है और एक clean development mechanism मतलब CDM एक mechanism है वो भी Kyoto Protocol में mention है तो इसमें mention है तो ऐसी मदब तीन statement दे रहे हैं कि तीनों की तीनों जो थी वो Kyoto Protocol से match कर रही थी इन दोनों बार कुछ भी नहीं दे रखा था उसमें तो देख ले न पी बाई क्यों है वो भी फिर एक एक ग्लोबल फ्रेमवर्क है फोर मैनेजिंग नेचर थू टूंटी थर्टी तो जो हमारा UNCBD है इसके अंदर 21 टारगेट से फोर टूंटी थर्टी तो चार गोल्स तो इसमें से जो चार गोल्स है हमें अचीव करने यह लिविंग इन हार्मणी विन नेचर तो वो टूंटी फिफ्टी तक करने हैं और फिर इसके अंदर यह वही आ गया थर्टी परसेंट ओफ ग्लोबल इसके चार गोल्स इन्होंने बता रहे हैं तो एंहांस और रिटें नेचर सर्विसिस्टू यूमन्स एंशॉर फियर और इक्विटेबल बेनिफिट्स पूर आल तो यह वाला यह नागोया प्रोटोकॉल तो याद रखना नागोया प्रोटोकॉल फिर एक यह हैं हाइएंबीशन कोलेशन फोर नेचर एंड पीपल तो इंडिया भी इंडिया ने इसको उफिशिली जोइन किया है लिए इसा पहला कंट्री है ब्रिक्स में से तो क्या करना चाहरे यह सारे यह करना चाहरे प्रोटेक्टिंग अट लीस्ट थर्टी परसेंट अफ द वर्ल लेंड और सी बाइट वही थर्टी टर्टी टार्गिट है तो एच्छे सी के अंडर हाई इंडिया इसके अंदर 2 स्टेटमेंट पूछ लेगा हुँ हाई अंडर एकि इंडिया मेंबर है या नहीं है या फिर इंडिया ऐसा पहला कंट्री बनेंड जो इसका मेंबर बनेंड ब्रिक्स में से दूसरा पूछ लेगा कि इनका जो गौल है वह 30 टर्न अफिर आपको हैं ट परसेंट हिस्सा एट लीस्ट हमें प्रिजर्व करना है मतलब प्रोटेक्ट करना है इंपोर्डेंट फिर आएगा यह इंटरनेशनल कॉन्फिरेंस ऑन सस्टेनेबिलिटी साइन्स तो इसका भी एट्थ यह कॉन्फिरेंस हुआ है तो किस चीज़ से बेज़्ड है हाव बायोडियावर्स्टी बेस्ट सॉलुशन कें कंट्रिब्यूट तो सस्टेनेबल डेवलप्मेंट तो वही बायोडियावर्स्टी के उपर है फिर आता है बायो लॉजिकल डाइवर्स्टी अमेंडमेंट्मेंट तो तो 2002 में भी आया था जो बायोड लॉजिकल डाइवर्स्टी एक्ट तो यह क्यों आया था इंडिया में मतलब किसको फॉलो तो तो फुल्फिल इंडियाज ओब्लिगेशन अंडर इसलिए हम बायोजिकल डाइवर्स्टी एक्ट लेके आया था क्योंकि हमें जो यह सीबीडी हुआ था ना और नागोया प्रोटोकॉल हुआ था तो ऑन एक्सेस और बैनिफिट शेरिंग तो इन दोनों को अब्लिगेशन को फुल्फिल करना था इसलिए हम बायोजिकल ड्यस्टी एक्ट से री लेडिलेडिट एक कौश्चन था कि जो यह लिए बायोजिकल डाइसे अंदर बनाए जाते हैं तो यह इंपोर्टेंट चीज है कि जो हमारे बायोजिकल वो स्वारी बायोस्वेर रिजर्व जैना वो कोई से भी एक्ट के अंदर नहीं बनते हैं मतलब ऐसा वह डाल देंगे कि बायोजिक बायोस्वेर रिजर्व आर नोटिफाइड अंदर बायोलोजिकल डाइवरस्टी तो बहुत रॉंग स्टेटमेंट है तो एसा यह मतलब पता नहीं पीवाई क्यू में देखा था वैंने के टेस्ट सीरीज में तो जो बायोस्वेर रिजर्व हैं वो हमारे किसी भी इंडिया कोई बी इंडिया का एक्ट उनको नोटिफाइड नहीं करवाता वो पता हूं रही है कहां कहां है तो जो साउथ वाले एक दो तो इंपोर्टेंट है और अचल प्रिदेश वाला भी इंपोर्टेंट है तो वह चीज याद रखना पिर एक इसमें यह वाला कोशन था एंटी सीए जो है हमारा एंटी सीए यह कौन से अच्छा इसमें भी लिखाओ है तो इसके चेर कौन करते हैं एंटी सीए को तो एंटी सीए जो है हमारा नैशनल टाइड गर कंजर्वेशन थार्टी एक तो डव्लू पी एक्ट के अंदर आता है इंपोर्टेंट तो यह चीज याद रखना है डव्लू पी एक्ट जो हमारा इसके अंदर काफी सारे और्गनाइजेशन आते हैं जैसे कि नैशनल बोर फॉर वाइड लाइफ है तो यह एक है सेंट्रल जू अथारिटी है एक नैशनल टाइगर कंजर्वेशन अथारिटी है तो यह याद रखना है और इसके अंदर एक चीज है कि जो यह नैशनल बोर्ड फॉर वाइड लाइफ है ना इसको कौन चेर करता है प्राइम सब्सक्राइब है तो यह दिफ्रेंस याद रखना है इसके अंदर और और आगे चलते हैं तो यह बाइलोजिकल मैनेजमेंट कमेटी जैट आर रिस्पॉंसिबल फॉर पीपल्स बाइडावर्स्टी रेजिस्टर्स तो आगे पढ़ेंगे हैं तो यह कुछ अब्जेक्टि को श्यार है जैए उस इसमेंडमेंट के कि हम वाइल आइफ रेद्यूस करें और उस्थे सब्सक्राइब सेहल फीर और फिर है कि सिंप्लिफाइंग एक्सेस टू बायलोजिकल रिसोर्सेज इन इंटलेक्ट्ट्व प्रॉपर्टी राइट्स तो एक हमारी अथॉरिटी होती है यह भी पीवाई क्यों है एन बीए कौन सी अथॉरिटी है यह हां यह वाली स्टेट्मेंट तो यह क्यों पीवाई क्यों है यह पीवाई क्यों में पूछा गया था कि जो नेशनल बोर्ड नेशनल बायो डिवेस्टी बोर्ड है उसकी परमीशन के बिना आप कोई भी ऐसे मतलब यह रजिस्टर नहीं कर सकते हो इंटलेक्ट्ट्व प्रॉ प्रूवल बिफोर दे ग्रांट आफ आई पी आर ना तो पहले क्या होता था कि है तो जो अगर हमें ना जो मतलब हमारा नेशनल बोर्ड बायोडावरस्टी है नेशनल बायोडावरस्टी बोर्ड इसकी परमीशन चाहिए होती थी अगर हमें एप्लिकेशन फाइल करनी है आई पी आर के लिए तो वह पीवाई क्यों है तो इंपोर्टरेंट है तो याद रखना और इसमें दो दो स्टेट्मेंट पूछी गई थी एक सेकंड देख लेगता हुए हां तो दो स्टेट्मेंट की एक था कि जो हमारा नेशनल बायो अथारिटी है वो चेक करता है बायो पाइरेची एंड प्रोटेक्ष इंडी जीनियस एंड ट्रेडिशनल जैनेटिक रिसोर्सीज वो स्टेट्मेंट कर्यक्ट है और दूसरा था कि एप्लिकेशन ऑफ इंट नोट भी मेड विदाउट अप्रूबल ऑफ एन भी तो यह था दो स्टेट्मेंट तो अब इसके अंदर यह अमेंडमेंट किया गया है कि इन्होंने जो यह इंट्रेक्ट्ट्र प्रॉपर्टी राइट्स का जो एक्सेस था वो थोड़ा सा सिंप्लिफाई कर दिया है तो पहले क्या होता था कि अगर कि किसी फॉर्ण को अप्रूप वह्यों सब्सक्राइब कर चाहिए तो नैशिनल बौर्ड के पास जाता था और इंडियन को परमीशन चाहिए तो और गौरणप अब अभी क्या है कि application can now obtain nba approval before the grant of ौफ आई प्यार तो उनको approval मिल सकता है before the grant of ौफ आई प्यार एंड नोट बिफोर applying for rpr तो apply से पहले नहीं बतलब grant से पहले पहले उसमें क्या था कि application file करने के लिए भी अप्रूवल चाहिए होता है लेकिन अब आप अप्लाई तो कर सकते हो लेकिन grant होने से पहले अप्रूवल चाहिए तो important statement है तो इस हिसाल यह हूँ सकते है तो anyone who needs approval who does not need approval from nba to access by law must give prior intimation है तो वही अभी मतलब इसमें state boards का अभी भी control है तो बस यह वाली statement याद रखना important है तो यह वाला इसमें बड़ा change कर दिया गया फिर इसके अंदर कुछ offenses भी है कोगनीजीबल और नॉन कोगनीजीबल और पिर यह स्टेट गवर्मेंट विल प्रिस्काइब दा कंपोजिशन ओफ यह बी एमसी और स्टेट कें डिक्लेर स्टेंट स्पीशिज और एक्सपेंशन ऑफ एम बीए तो इन्होंने थोड़े मेंबर्स भी बढ़ा दिये गए अ कि आई पियार बगर है देता और यह सब देता है फिर आते वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन अमेंडमेंट बिल तो यह जो हमारा बिल है 1972 के एक्ट को ही अमेंड कर रहा है अभी बिल है तो अभी एक्ट नहीं में ना तो जो हमारा 1972 वाला था वो क्या था उसमें यह अपने 6 स्केडियूल होते थे तो 6 स्केडियूल के अंदर तो याद रखना कि पहले और दूसरा स्केडियूल तो इंपोर्टेंट है तो स्केडियूल वन वाले सबस्टादा प्रोटेक्टिड है फिर उससे से कंप्रोटेक्टिड है थर्ड वाले और थोड़े स प्रोटेक्टिड वाले वर्मीन अनिमल्स ते वर्मीन अनिमल्स मतलब जिने अब हंट कर सकते हैं तो अब जो यह नया अमेंडमेंट आ रहा है जो पुराने वाले अमेंडमेंट था उसमें क्या था कि चार चीज़े भी थी नैशनल पार्क्स वाइड लाइस सेंचुरीज कम्यूनिटी रिजर्व और कंजर्वेशन रिजर्व यह सब नोटिफाई होते थे ठीक है तो यह था और इसके अंदर जो कम्यूनिटी रिजर्व रिजर्व सेंचुरीज जो थी हमारी नैशनल पार्क्स थी जादा मतलब डाइस स्ट्रिक टाइप के होते हैं फिर वाइड लाइस सेंचुरी फिर उसके फिर इसके अंदर ऐक तो प्लांट से रिलेटिटीड था एक वर्मीन एनिमल से रिलेटिड था बाकी चार प्रॉटे कि इसके अंदर 6 से घठाके 4 स्केडूल कर देंगे तो पहले वाला स्केडूल तो भी होगा कि हायस लेवल ओफ प्रोटेक्शन मिलेगा निमार्स को स्केडूल तो में थे थार्ड में प्लांस डाल दीए इन्होंने और में ऐसली जो भी साइट्स जो हमारा एग्रीवेंट है उससे रिलेटिड जो एनिमल से वो यहां डाल दिये तो इसमें वर्मिन एनिमल्स तो फतम ही कर दिये हैं तो यहां देखना कि साइट्स क्या है हमारा कि कन्वेंशन ओन इंटरनेशनल ट्रेड और एंडेंजर स्पीशिज ऑफ वाइल वाइल फ्लोरा एल फोना तो इसका जो रेजोल्यूशन था 1963 में अडॉप्ट किया था मीटिंग भी आई यूसीन वालों की तो उन्होंने और फिर फाइनली एग्रेड इन 1973 और 1975 में फोर्स में आ गए तो क्या बोलता है एक इंटरनेशनल ट्रेड इन वाइल एनिमल्स एंड प्लांट्स दस नॉट्रे निमल्स का ट्रेड नहीं कर सकते है अगर उनका सर्वाइबल जो है वो खत्रेबे है तो सेक्रेटरी हैं यूनिपी में और कहां लोकीट करता है जीनिवा स्विजर लेंड लेंड में अगर से अडमिनिस्टर बाइउन पी लोकेटिट इनिवा सुजरलेंड निया भी पाटि पूसरा प्रनी नोहीं अधा थो समय वब करता थागा कूल परlike नेयों अधने लेंगे युन्रेशन घंडख था वह रही है गणा कि अधर यह सके शरी इनना हमेट तो हमारे गडसते तथा रे उसके बारे में वहादे वोलता था तो वो आपको पता होना आची कि जो हमारे वाइद्लाइफ प्रोटेक्ट्स और यह है अपने इवाइद्लाइफ सेंचुरी उसके अंदर क्या यह डिफ्रेंस है तो जो हमारे नेशनल पार्क से हैं तो क्या है उनके अंदर एक पॉर जोन होता है तो यह याद़ है ना कोर जोन बॉफर जोन और कौन नोटिफाई कर सकता है नेशनल पार्क को एक तो वाइड लाइफ प्रोटेक्शन अंदर होते है अटेक्शनल पार्क स्टेट गवर्मेंट तो यह चीजह आणा ना नेशनल पार्क थोड़ी ज्यादा मतलब प्रोटेक्टिड होते है देन वाइड लाइफ नंकी संट्री लाइफ है नहीं दोनों के अंदर होता है वाजान बॉफर जोन अर्वाइड सेंचूर जो और यह नैशनल पार्क होते हैं इनको सेंटल गवर्मेंट भी टिक्लेर कर सकती है अंडर स्पेसिफिक कंडिशन्स और वाइल सेंचुरी थोड़ी सी मतलब कम स्टिक्ट होती तो उसके अंदर मतलब थोड़ा है बिटेट टाइप भी रख सकते हैं तो जो सेंटल गवर्मेंट होती है में एड और डिलीड वाइल सेंचुरी जो नेशनल पॉर्क एक और चीज कि जो नेशनल पांडरी वह ना उनकी ऐक बाऊंडरी वी यह लेक्विजेशनों इनकी कोई ऐस बाऊंडरी फिक्स में होती है तो डिफ्रेंज जादा याद रखना मतलब इनका अभी तो यह बिल आया है जो न्यूज में है तो इतना इंपोर्टेंट निये लेकिन इससे जुड़ा जो स्टैटिक पार्ट है वह बहुत प्रेंट की होती है ना मारी वह नेशनल पार्क्स में कर सकते हैं लेकिन उसके सकते हैं और और यह थोड़े रिजर्व और यह तो अमने देखी लिए तो इस बीपलिक लेंड पर मतलब जो अल्रेडी एक्जिस्टेड लेकिन जो कम्यूटी रिजर्व्ट होते हैं वह थोड़े प्राइविट टाइप के लेंड होते हैं कि ओड़्वी एक अंदर और वह भी चीज है याद रखना कि वह था न कोस्टल प्रोटेक्टिड एरिया जो भी डैवलूपी एक अंदर यह मेंशन है और इकोनोमिक सेंसिटीव जौन वह कहां पर मेंशन है एक अंदर मेंशन नहीं पूरा टर्म इंडरेक्टली तो वह भी वाई क्यों रहतों याद रखना तो यह तो यह अलाओ दसेंटल गवर्मेंट टू डिकलेर कंजर्वेशन रिजर्व तो इसमें पहले तो अभी कहरें कि सेंटल गवर्मेंट भी कर सकती है लेकिन अभी बिल है तो मितलग ऐसा फाइनल है इसको कुछ भी नहीं है तो जब फाइनलाइज हो जाएगा तो जब भी पूछेगा ऐसा यूपियस को तो महरास्ट्रा बिकें दा फर्स टेट तो रिलीज इस ओन वाइड एक्षिन प्लैन तो यह चीज या दखना और एक यह चीज या दखना कि एज अप्रूट देट एक्स्टेंशन ऑफ बाउंडरी ऑफ तबोदा अंधारी टाइगर रिजर्व तो यह वाला टाइगर रिजर्व का पर है महाराश्ट्रा इंपोर्टेंट है या दखना टाइगर रिजर्व है तो पता हो निची कहा कहा है कौन सा कौन सा है तो जैसे इन्होंने यह बोला है कि नो रिन्यूवल ऑफ एनि आर्म लाइसेंस ग्रांटिट उगा तो जो यह मारा था ना चीफ वाइल लाइफ वार्डन इससे पर्मिशन लेनी पड़ती है अगर हमें क कि इस यह मेलब स्टेटिक पार्ट पर थोड़ा जादा को करना करन्ट में अगर इतना नहीं भी पता है तो भी चल जाएगा तो यह स्टेटिक पता होना चाहिए इस रिलेटिट सारा फिर आगे क्या है इसमें प्लांट वेराइटी तन फार्मर्स राइट्स एक्ट है 2001 का तो अभी जो हमारी पैप्सी को वाला केस वा था गुजरात का तो से रिलेटिड है तो यह कैसे एक्ट के अंदर इनक्ट कहिया गया था तो फॉलो दर ट्रिप्स तो ट्रिप्स एग्रिमेंट है डव्लू तो य यह याद रखना फिर इसके अंदर क्या है कि यह जो है इंटरनेशन उनियन फोर प्रोटेक्शन ऑफ जो है यह यह इंस तो एंकरेज देवलोप्मेंट अफ नुव वाराइटी अफ प्लांट पॉर्ट बेनेफित आफ सोसाइटी विंटर गवर्मेंटल और ब्रीडर्स बट ऑल्सो टू दा फार्मर्स तो इंटलेक्शल प्रोपेटी राइट्स तो उसी आदमी को होते है जो बनाता है उसको मतलब जो वह जिसने वह प्लांट बनाया है लेकिन इसके अंदर फार्मर्स को भी है जो उसको उगा रहा है दोनों के पास IPR है तो इसले इसके इसके एक तो रिकॉगनाइज करेगा और प्रोटेक्ट करेगा राइट ऑफार्मर्स एक्सेलेरेट करेगा अगरिकल्चर डेवलपमेंट फैसिलिटेट करेगा ग्रोथ ओफ सीड इंडस्ट्री और इंस्टिटूशनल मेकैनिजम्स है इसके कुछ के तो रजिस्टर क प्लांट स्पीशिस डेवलप होगी वह डिस्टिंक्टिव ने होनी चाहिए उसके अंदर यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए तो यह सब है फिर एक नैशनल जीन बैंक हम बनाएंगे टू स्टोर सीड मैटीरियल तो हमने एक पहले पढ़ा था ना सीड वोल्ट जो है स्ट्रेक्शन एपिलेट ट्रिब्यूनल बनाएंगे जिसका हम चैलेंज भी कर सकते हैं और जिसको एक साल के अंदर वो मैटर डिस्पोज आफ करना पड़ेगा तो इसमें बता रखा है कि ब्रीडर्स राइट है कुछ जिसने वह बनाया है मतलब कि राइट तू प्रोड्य जीन फंड भी तैयार कर रही है तो उसके अंदर फार्मर शेल नॉट लाइबल टू पे एनी फी प्रोसीडिंग बिफोर अथॉर्टी और रजिस्ट्रार और त्रिब्यूनल और हाई कोट इट विल बी पेड थू नैशनल जीन फंड तो जो भी रजिस्ट्रेशन होगा फा करते हैं थैंक यू गाइस पूर जोइनिंग दे सेशन